क्या हाल है दोस्तों, मेरा नाम है ADP, welcome to review sheview and I hope you guys are doing absolutely fine in this quarantine. And Tech Check के थर्ड एपिसोड में आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। सो, जो पहली खबर है आज वो ये है कि जो airpods 3 हैं, Apple airpods 3, जिनके बारे में मैं ऑलरेडी लास्ट दो Tech Check एपिसोड्स में बता चुका हूँ, वो फाइनली लॉन्च होने वाले हैं 18 मई को। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हो वो लॉन्च इवेंट आप देख सकते हो। मैं इंटरेस्टेड हूँ, भले ही मैं उसको अफोर्ड कर ना पाऊँ, लेकिन मैं इंटरेस्टेड हूँ। हम टेक एंथुजियास्ट लोग हैं, है ना। सो, इसी बात पे लाइक करो, सब्सक्राइब करो अगर नए हो चैनल पे, ठीक है। जो दूसरी खबर है दोस्तों वो ये है कि Xiaomi ने अपने नए TWS launch किए हैं, फ्लिप बड्स उनका नाम है एंड ये ANC के साथ आते हैं। इनकी प्राइस पहले बता दूं, जो चाइनीज़ प्राइस है उसके हिसाब से इंडिया में अगर मैं डायरेक्टली कन्वर्ट करूं INR में तो 9100 रुपीज़, 9200 रुपीज़ के बीच में ये फॉल करते हैं, which is quite expensive. And इनमें हमको कौन सारी चीज़ें मिल जाती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इनमें हमको 11 मिलीमीटर के ड्राइवर्स देखने के लिए मिलेंगे, 40 dB तक का नॉइज़ कैंसिलेशन मिल सकता है। लाइक अभी तक जितने भी मैंने TWS ट्राई किए हैं उनमें सब में 30, 25 या फिर 35 dB तक का नॉइज़ कैंसिलेशन रहता है। इनमें हमको 40 dB तक का नॉइज़ कैंसिलेशन मिल सकता है। फर्दर दोस्तों इसमें क्वालकॉम का चिप यूज़ किया गया, मतलब एप्टेक्स कोडेक मिल जाता है एंड इनमें हमको 28 आवर्स तक का बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा। प्लस ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट है। आईपी रेटिंग कौन सी है ये क्लियर नहीं हुआ है, but I don't think so कि ये इंडिया में लॉन्च होंगे। अगर होंगे तो 9000 rupees would be little bit expensive for a brand like Xiaomi। मतलब लोग इस प्राइस ब्रैकेट में सोनी हो गया या सैमसंग हो गया या जबरा हो गए, इन सब के TWS पे ज़्यादा भरोसा करते हैं then Xiaomi। सो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर इस प्राइस पॉइंट में लॉन्च होते हैं, मतलब 9000, 9200 में लॉन्च होते हैं इंडिया में, सो आई डोंट थिंक ज़्यादा लोग होंगे जो अट्रैक्ट होंगे इस TWS की तरफ। खैर आप क्या सोचते हो कमेंट करके बताओ। दोस्तों जो हमारी अगली खबर है वो आ रही है डेल की तरफ से। Dell 15 and 17 रिफ्रेश्ड होकर आ चुके हैं 11 जेन इंटेल प्रोसेसर के साथ, जो कि H सीरीज़ के प्रोसेसर हैं। एंड जिनको नहीं मालूम, जनरली जो प्रोसेसर्स होते हैं वो सीरीज़ वाइज सीरीज़ कैटेगराइज्ड होते हैं, like U series, H series, K series. तो जो H सीरीज़ होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस सीरीज़ होती है, मतलब आप बोल सकते हो पावरफुल सीरीज़ होती है। एंड हमको ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो Dell XPS 15 है एंड 17 है, उन दोनों में ही आई फाइव के, आई सेवन के, आई नाइन के 11 जेन के प्रोसेसर हमको ईजिली देखने के लिए मिल सकते हैं। सो, दोस्तों भले ही Dell XPS 15 हो या XPS 17 हो, दोनों में ही हमको काफ़ी कमाल की डिस्प्ले मिलने वाली है। मतलब ऑलमोस्ट बोल सकते हो जो इन्फिनिटी डिस्प्ले होती है वो मिलती है। बहुत ही छोटे, बहुत ही पतले बेजल्स होते हैं एंड 100% एस आर जी बी के साथ आता है LAPTOP. प्लस आपको मैक्सिमम जो प्रोसेसर मिलने वाला है इसमें, मतलब जो हाईएस्ट प्रोसेसर मिलने वाला है वो मिलने वाला है I nine eleven nine hundred H, जो कि कमाल का सी पी यू है टू बी ऑनेस्ट। एंड उसके साथ आपको मैक्सिमम जो जी पी यू मिल सकता है इस सीरीज़ में, that will be R T X thirty series, ठीक है। अब R T X thirty series with this kind of C P U कमाल की जोड़ी है, बट ये कमाल की जोड़ी का एक प्राइस भी रहने वाला है। सो, वो कितना ज़्यादा रहेगा ये तो मुझे नहीं मालूम है, लेकिन जो बेस वेरिएंट है वो twelve hundred forty nine, twelve hundred fifty dollars का मिल जाएगा। एंड इंडिया में अगर मैं डायरेक्टली कन्वर्ट करूँ तो ninety one thousand, ninety two thousand के आसपास होता है। But I am dead sure कि इतने कम प्राइस में तो लॉन्च नहीं होने वाला है इंडिया में। पहली चीज़ तो लॉन्च होगा या नहीं वही डाउटफुल है, क्योंकि इंडिया में कोई भी LAPTOP लॉन्च होने की खबर होती नहीं है। LAPTOP प्रकट होते हैं इंडिया में, ठीक है। मतलब एक LAPTOP है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि शायद ये LAPTOP आएगा, कोई खबर नहीं आएगी, अचानक से वो LAPTOP प्रकट हो जाता है, अमेजोन पे लिस्ट हो जाता है, ऑफिशियल वेबसाइट पे लिस्ट हो जाता है, या तो फ्लिपकार्ट पे लिस्ट हो जाएगा। सो, वैसे ही XPS आ सकता है इंडिया में, लेकिन एक चीज़ के लिए मैं लाइक 90% श्योर हूँ, दैट इज़ इसका जो हाईएस्ट वेरिएंट है जो कि आई नाइन इलेवन जेन के साथ आ रहा है, जिसमें आर टी एक्स थर्टी सीरीज़ है, वो तो इंडिया में लॉन्च नहीं होगा, क्योंकि अगर होता है तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होने वाला है। डेल के XPS सीरीज़ ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। सो आई नाइन इलेवन जेन तो लाइक ढाई लाख तीन लाख के करीब होगा, एंड उस प्राइस में लोग LAPTOP इंडिया में नहीं खरीदते। लाइक मैं तो अब तक एक भी इंसान को नहीं जानता हूँ जो मेरे फ्रेंड सर्कल में हो या मेरे फ्रेंड सर्कल के फ्रेंड सर्कल में हो जिसने इतना महंगा LAPTOP खरीदा हो। खैर आप क्या सोचते हो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगली जो खबर है दोस्तों वो आ रही है कार्ल पी की तरफ से। अब इनका नाम कैसे प्रोनाउंस करते हैं मुझे नहीं मालूम, जिनको नहीं मालूम है ये कौन है, ये को फाउंडर है, one of the co founders है वन प्लस के, जिन्होंने अभी हाल ही में वन प्लस को छोड़ दिया था। इन्होंने अपनी खुद की एक नई कंपनी फिर से बनाई या कह सकते हो फाउंड की, जिसका नाम है नथिंग। ये ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करते नेमिंग में, फैंसी नेमिंग में, एंड आई लाइक दैट. जैसे वन प्लस शुरू किया था वैसे ही इन्होंने नथिंग शुरू किया और इस कंपनी का मतलब नथिंग का सबसे पहला जो प्रोडक्ट होने वाला है वो एक TWS होने वाला है, जिसको ईयर वन बोल रहे हैं ये लोग। तो काफ़ी कमाल की नेमिंग है, सिंपल, मतलब ईयर वन इनका TWS है, कंपनी का नाम नथिंग है। बहुत ज़्यादा मतलब सही सही खेल रहे हो भाई। लेकिन मैं क्यों इनसे ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी में भरोसा रखते हैं, यहाँ जो फोकस है वो यही रखते हैं कि कस्टमर सेटिस्फैक्शन सबसे ज़्यादा हो। एंड अभी भी वो यही बोल रहे हैं कि इंडिया उनका मेन टारगेट मार्केट होने वाला है। सो नथिंग का जो टीज़र है, मतलब ईयरबड का, ईयर वन का, वो मैंने देख लिया है। आप भी देखो, आपके स्क्रीन में भी दिख रहा होगा। मेरे को कमाल का अच्छा डिज़ाइन लग रहा है, लेकिन रियल लाइफ में कैसा होने वाला है एक्चुअली में एंड कैसा परफॉर्म करेगा उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। एंड क्या प्राइस रहेगी वो भी काफ़ी ज़्यादा लोगों के नज़रों में रहेगी, फोकस पॉइंट रहने वाला है, क्योंकि सब यही होप करते हैं कि कार्ल पी की जो नई कंपनी है वो कम पैसों में ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करेगी। दोस्तों अगली जो खबर है वो है वीवो की तरफ से। अगर आपने वीवो नियो TWS या vivo T W S neo use किया तो आपको मालूम है काफ़ी कमाल के TWS थे वो। मेरे one of the best TWS जो मैंने आज तक यूज़ किए उनमें है वो, एंड मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे, बट थोड़े महंगे थे। एंड अभी vivo tws 2 launch होने वाले हैं 20 तारीख को चाइना में, देखते हैं इंडिया में आएगा या नहीं आएगा। एंड इस बार उनमें ईयर टिप भी है, लास्ट टाइम नहीं था, एंड ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक था उन TWS का। बट इस बार जो TWS आ रहे हैं उनमें हमको एप्टेक्स कोडेक तो मिल ही जाता है, उसके बाद हमको ANC भी मिलने वाला है उसमें, बाकी और कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है। सो ये ट्वेंटी मई को मालूम चलेगा कि क्या रहने वाला है उस TWS में। फर्दर ओप्पो भी अपने एक TWS launch करने वाला है जिनमें 35 dB से भी ज़्यादा की नॉइज़ कैंसिलेशन मिल जाएगी, एंड इनमें भी मतलब ANC तो होगा ही, प्लस इनमें भी हमको शायद एप्टेक्स कोडेक मिले। एंड मेरे हिसाब से शायद नहीं रहेगा क्योंकि एप्टेक्स कोडेक इतनी ईजिली देगा नहीं ओप्पो, बहुत ही महंगे डिवाइसेस में देता है। सो आई होप सो कि एप्टेक्स कोडेक होना हो, इंडिया में कम प्राइस में लॉन्च हो जाए एंड लोग उसका लुत्फ़ उठा सकें। एंड ये जो दोनों ही TWS है ट्वेंटी मई को लॉन्च होने वाला है। सो आई होप जल्दी से लॉन्च हो एंड मैं टेस्ट कर सकूँ। सस्ते हुए तो जल्दी टेस्ट करूँगा, महंगे हुए तो थोड़े दिन वेट करना पड़ेगा। खैर आप क्या सोचते हो इन सारे न्यूज़ के बारे में, कमेंट करके बताओ। आपको अगर कोई नई खबर मालूम है तो भी कमेंट करके बताओ। एक कम्युनिटी को हम थोड़ी ज़्यादा नॉलेज देंगे, इन्फॉर्मेशन बांटेंगे तो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा हमको भी मिलेगी कहीं और से घूम घाम के। You know what goes around comes around. But मैं ऐसा बिलीव करता हूँ अगर आप छोटी सी इन्फॉर्मेशन भी देते हो तो घूम घाम के आपको शायद बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए एंड नॉलेज बढ़ता रहना चाहिए, है ना। सो, दोस्तों यही थी पूरी वीडियो। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, कमेंट करके बताओ, जैसे कि मैं 100 बार बोल चुका हूँ, एल्गोरिदम में हेल्प करता है बेसिकली, सो प्लीज़ प्लीज़, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, until then over and out.